Hello friends, welcome to knitting tutor. आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ ये गले से बनने वाला स्वेटर। देखिए, इसको हमने यहाँ से गले से शुरू करके बनाना है। इस तरह से यहाँ जालियाँ बनाएंगे हम, उसके बाद आस्तीन बनाएंगे, फिर ये बनाएंगे। ये मैंने छः महीने से एक साल तक के लिए बच्चे के लिए बनाया है। ये एक साल से डेढ़ साल के बच्चे को भी आ जाएगा आराम से। ये देखिए, छः महीने से एक साल डेढ़ साल तक के बच्चे को ये आएगा। ये हमने पूरा यहाँ से शुरू करते हुए यहाँ ये बनाया है और बहुत ही इजी इस तरीके से ये मैंने बनाया है। जो इसका सबसे बिल्कुल सिंपल तरीका होता है वो मैंने इसका बनाया है। और इसका आप इसकी ये दो पार्ट में मैं बनाऊंगी इसको, इसकी वीडियो, और उसके बाद जो है आपको पूरी वीडियो देखनी है, तभी आपके सारे डाउट्स क्लियर होंगे। बीच में से आप नहीं छोड़ेंगे, वीडियो पूरी देखेंगे तभी आपको पता चलेगा, क्योंकि ये जितने भी इसमें कहाँ कितनी जाली बनानी है, कहाँ कितने फंदे रखने हैं, किस एज के लिए क्या करेंगे, वो सब मैं इसमें बताऊंगी। तो आप पूरी वीडियो ज़रूर देखिएगा। इस तरह से हम इसको गले के लिए बनाएंगे। अगर आप इसको न्यू बॉर्न बेबी के लिए बना रहे हैं तो आपको कितने फंदे रखने हैं वो भी मैं इस वीडियो में बताऊंगी। तो आप ये वीडियो पूरी देखिए देखिएगा। और मैं एक चीज़ और बताना चाहती हूँ, अगर आप सिलाई के शौकीन हैं और आपको सिलाई करना आती है तो मेरा एक सिलाई का चैनल है, सिलाई सेंटर नाम है, उस पर आपको हर तरह की वीडियोस मिल जाएंगी। आप मेरा वो चैनल देखें, उसमें आपको cushion cover, bags, travel bag, hand bag, shopping bag, या कि गोल तकियों के कवर हैं, फ्रिज के कवर, रोटी कवर, हर तरह की चीज़ आपको जितनी भी घर में यूज़ होने वाली चीज़ें हैं, पुराने कपड़ों से दरी या रग कैसे बनाते हैं, वो सब आपको मेरे चैनल पर मिलेगा। तो आप मेरा वो चैनल भी देखें और सब्सक्राइब करें। तो चलिए अब ये स्वेटर बनाना शुरू करते हैं कि हमें ये वाला स्वेटर कैसे बनाना है। knitting tutor चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस करके ऑल पर क्लिक करें हमारी लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। ये स्वेटर बनाने के लिए ये ऊन ली है मैंने, ये देखिए रेबिट एक्सेल है ये। आप चाहें तो बेबी वूल ले सकते हैं। अगर आप ज़्यादा छोटे बच्चे के लिए बना रहे हैं तो आप बेबी वूल लें। ये देखिए, ये है मैंने ली है दस नंबर की सिलाई। दस नंबर की सिलाई पर हम बुनेंगे और ऊन है हमारी ये वर्धमान की रेबिट एक्सेल। इसमें हम फंदे डालेंगे। ये डबल धागा लेंगे। सबसे पहले डबल धागे से हमें इसमें फंदे डालने हैं और यहाँ हम फंदे डालेंगे सेवेंटी सिक्स, छिहत्तर फंदे हमें इसमें डालने हैं। बहुत ज़्यादा टाइट नहीं डालेंगे हम ये फंदे, बिल्कुल सिलाई के बराबर रखेंगे।
इस तरह से हम इसके छिहत्तर फंदे ये कंप्लीट कर लेंगे। सेवेंटी सिक्स फंदे हम इसमें डालेंगे। ये हमने फंदे डाल लिए हैं इसमें सेवेंटी सिक्स, छिहत्तर फंदे हमने इसमें डाल लिए हैं। अब हम इसको बुनना शुरू करेंगे। उल्टा उल्टा हमें इसका बॉर्डर बनाना है, दोनों साइड से हम इसको उल्टा उल्टा बुनेंगे। इस तरह से हम ये पूरी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। यहाँ से यहाँ तक हमें ये ऐसे ही बुनना है। देखिए ये हम ये वाली सिलाई हमारी इस तरह से बुनते हुए हमने ये कंप्लीट कर ली। ये पहली सिलाई है बॉर्डर की, आठ सिलाई का हमें ये बॉर्डर करना है। अब हम दूसरी सिलाई बुनेंगे। पहला फंदा हम बिना बुना ले लेंगे और ये सिलाई भी हम ऐसे ही कंप्लीट करेंगे। इस तरह से हमें आठ सिलाई इसकी कंप्लीट करनी है, दोनों साइड से उल्टा उल्टा बुनते हुए। अगर आप सीधा सीधा बुनने में कंफर्टेबल हैं तो आप सीधा सीधा भी बुन सकते हैं दोनों तरफ से, तब भी ऐसा ही बॉर्डर आएगा, और उल्टा उल्टा बुनेंगे तो भी ऐसा ही बॉर्डर आएगा। इस तरीके से अगर आप सीधा सीधा बुन रहे हैं तो सीधे सीधे की आठ सिलाई करिए, अगर आप उल्टा बुन रहे हैं तो उल्टे उल्टे की आठ सिलाई हमें ये बॉर्डर की कंप्लीट करनी है। या अगर आप दस सिलाई का भी करना चाहें तो आप दस सिलाई भी कर सकते हैं। मैं यहाँ आठ सिलाई का बॉर्डर बना रही हूँ तो मैं आठ सिलाई कंप्लीट करूँगी इसी तरह से दोनों साइड से बुनते हुए। ये देखिए आठ सिलाई हमने ये कंप्लीट कर ली। ये आठवीं सिलाई पर हैं हम। इधर से देखेंगे आप, एक दो तीन चार लाइन हमारी ये इधर बन गई, एक दो तीन चार, चार लाइन हमारी ये इधर बन गई। अब हमें यहाँ पर हम बटन होल बनाएंगे। सात फंदों की हमारी ये बटन पट्टी है, ये सात फंदों की हमारी बटन पट्टी है, तो हम बीच वाले फंदे पर बटन होल बनाएंगे। पहले तीन फंदे बुन लेंगे, उसके बाद इस तरह से ये दो बार सिलाई के ऊपर धागा ले लेंगे और इनको ऐसे ही बुन देंगे। बहुत ज़्यादा बड़े इसमें हमने ये देखिए इस तरह से हम यहाँ मैंने अभी फंदा नहीं घटाया था। जब हम बटन होल बनाएंगे तो हमें फंदे भी इसमें घटाने होंगे। तीन फंदे हम बुन लेंगे साथ में से पहले, और चार फंदे हमारे ये बचे। इस तरह से दो बार हमें ये फंदा लेना है और एक फंदा हमें यहाँ घटा देना है। दो फंदे का एक फंदा करेंगे।
ये हमारे मीडियम साइज़ का बटन होल बनेगा। अगर बटन बड़े बटन होल बना रहे हैं आप, वैसे तो छोटे स्वेटर में नहीं बड़े बटन अच्छे लगेंगे, तो उसका अलग तरीका है। मेरे चैनल पर पहले से वीडियो है बटन होल की, आप वो देख सकते हैं। यहाँ से ये देखिए, ये इस तरह से उतार देंगे। एक फंदा हमने यहाँ घटाया था तो एक फंदा हमारा ये जाली से बढ़ जाएगा। इससे छोटा अगर आप बटन लगा रहे हैं, अगर छोट ज़्यादा छोटा बटन है तो जो मैंने सिलाई पे दो बार ऐसे करके धागा लिया था, आप दो बार ना लेके एक बार लेंगे तब भी ये सही आ जाएगा। तब छोटा ज़्यादा बटन होल बनेगा। ये थोड़ा मीडियम साइज़ के बटन के लिए है। अब हमने ये जो हमारे ये बॉर्डर के फंदे हैं ये हमने बुन लिए हैं। ये हमारे आ गए बटन पट्टी के फंदे। अब हमारा जो इस स्वेटर का मेन पार्ट होता है, पहली सिलाई पर जो हम जाली डालना शुरू करते हैं वो होता है। तो अब हम यहाँ से जाली डालना शुरू करेंगे। देखिए यहाँ पहले हम ये मार्कर लगा लेंगे, साथ साथ हम इसके मार्कर लगाते जाएंगे ताकि आपको ध्यान रहे कि आपको कहाँ क्या बनाना है। ये हो गए हमारे बटन पट्टी के फंदे। अब हम आठ फंदे बनाएंगे सीधे। इन फंदों को हमें डिवाइड करना है, कौन से हमारे आस्तीन के हैं, कौन से आगे के पल्ले के हैं, कौन से पीछे के पल्ले के हैं। ये हो गए हमारे आठ फंदे। यहाँ हम एक जाली बनाएंगे, धागा आगे लेंगे, फंदा पीछे बुनेंगे। ये हो गया हमारा आगे का पल्ला। इसमें हम ये मार्कर पिन लगा देंगे। उसके बाद हम बुनेंगे आस्तीन का, एक फंदा बुनेंगे, धागा आगे लेंगे। ये एक फंदा हमने ये जाली डालते हुए बुना, एक फंदा पहले बुन लिया, एक फंदा जाली डालते हुए बुना। इस फंदे को गिनते हुए हमें नौ फंदे बुनने हैं। एक हमारा ये हो गया, ये हो गए दो, तीन, चार, पाँच, छ, सात, आठ, नौ। नौ फंदे हो गए ये। अब हमें फिर से धागा आगे लेंगे और एक जाली बनाएंगे। उसके बाद फिर यहाँ एक मार्कर पिन लगाएंगे। ये हो गए हमारे आस्तीन के फंदे, ये बटन पट्टी के फंदे, ये आगे के पल्ले के फंदे, ये हो गए आस्तीन के फंदे। अब हम फिर से वही करेंगे, एक फंदा बुनेंगे, उसके बाद जाली बनाएंगे, जाली बनाते हुए जो फंदा हमने बुना उसको भी गिनेंगे और इसको गिनते हुए बीस फंदे हम यहाँ करेंगे। ये तीन फंदे हो गए, चार, पाँच, छः, सात, आठ, नौ, दस, ग्यारह, बारह, तेरह, चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और ये बीस। धागा आगे लेंगे और एक जाली बनाएंगे बीस फंदों के बाद। फिर यहाँ एक मार्कर लगा देंगे, एक फंदा बुनेंगे, धागा आगे लेंगे और यहाँ हम बुनेंगे नौ फंदे। तीन हमारे ये हो गए, ये हमारे आस्तीन के फंदे हो जाएंगे। ये हो गए आस्तीन के नौ फंदे, तीन तीन छः तीन नौ। फिर धागा आगे लेंगे, एक जाली बनाएंगे, यहाँ मार्कर पिन लगा के एक फंदा बुनेंगे, फिर धागा आगे लेके जाली बनाते हुए हमें ये आठ फंदे कंप्लीट करने हैं। और अब हमारे ये बच गए सात फंदे बटन पट्टी के। यहाँ हम एक मार्कर लगा लेंगे और इनको उल्टा बुनेंगे फंदों को। जो हमारे बटन पट्टी के फंदे हैं वो हमें दोनों साइड से उल्टे ही बुनने हैं। अब हमें उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बनाएंगे हम। ये जो हमारे जाली के फंदे हैं इनको भी हम इसी तरह से बुनेंगे।
ये मार्कर पिन जो है हमारी इधर सिलाई में शिफ्ट करते हुए इस तरीके से ये हम उल्टी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। देखिए ये उल्टी सिलाई हमने अब ये कंप्लीट कर ली है। अब हम अगली सीधी सिलाई पर इसमें जाली बनाएंगे। यहाँ से ये देखेंगे, ये हमारी बटन पट्टी के फंदे, ये हमारे आगे पल्ले के फंदे, ये आस्तीन के फंदे, ये पीछे के पल्ले के फंदे, फिर ये दूसरी आस्तीन, फिर ये दूसरा आगे का पल्ला और ये बटन पट्टी। इस तरह से हमने इनको डिवाइड किया है। बीस फंदे मैंने ये पीछे पल्ले में रखे हैं और आठ आठ फंदे मैंने ये, आपको अगर डिवीजन करना हो इसका कि आप किस तरीके से करेंगे, तो इसमें एक या दो फंदा इधर उधर हो जाए तो उसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, लेकिन हमारे ये फंदे सब जगह बराबर होने चाहिए। जैसे कि इस आस्तीन में अगर मैंने नौ लिए हैं तो इस आस्तीन में भी मेरे नौ होने चाहिए। अगर एक आस्तीन में आठ होंगे, एक में नौ होंगे, या दो या तीन फंदे का फ़र्क हो जाएगा तो फिर ये फ़र्क अच्छा नहीं लगेगा। दोनों आस्तीन में बराबर होने चाहिए, दोनों आगे के पल्लों में बराबर होने चाहिए। कम या ज़्यादा हो वो चलेगा, लेकिन बराबर होने चाहिए। एक का एक पल्ले में कम या एक पल्ले में ज़्यादा इस तरह से नहीं होने चाहिए। जैसे कि मेरे ये आठ फंदे मैंने यहाँ लिए, आठ फंदे मैंने यहाँ लिए, नौ नौ फंदे मैंने आस्तीन में लिए। अगर आप बड़े बच्चे का बना रहे हैं और बड़ा स्वेटर बना रहे हैं और यहाँ फंदे आपके ज़्यादा हैं तो आप यहाँ भी दस ले सकते हैं, यहाँ भी दस ले सकते हैं, या यहाँ ग्यारह कर सकते हैं। और उसी हिसाब से आपको पीछे के पल्ले में आपके उसके डबल फंदे लेने होंगे। जैसे कि मैंने यहाँ आठ आठ लिए तो यहाँ डबल सोलह फंदे होते हैं, लेकिन मैंने यहाँ बीस फंदे लिए हैं क्योंकि अभी यहाँ आगे पल्लों में ये सात सात फंदे हमारे बटन पट्टी के भी हैं, इसलिए ये वाले जो आगे के पल्ले के फंदे हैं बटन पट्टी छोड़ के उससे दो चार फंदे हम एक्स्ट्रा ही रखेंगे। ये यानी आठ और आठ सोलह ये हैं और ये मैंने यहाँ बीस लिए हैं। अगर फंदों के कैलकुलेशन में कुछ, जैसे कि ये मान लीजिए अभी दो फंदे और एक्स्ट्रा होते इसमें, तो मैं वो दो भी पीछे पल्ले में रखती क्योंकि आगे पल्ले में हमारे ऑलरेडी चौदह फंदे एक्स्ट्रा हैं बटन पट्टी के। तो इस तरह से हम इसको डिवाइड कर लेंगे। अब हमें अगली सिलाई बुननी है। यहाँ पर भी हम जाली बनाएंगे। अब हमारे जहाँ नौ फंदे थे वहाँ हमारे ग्यारह फंदे हो जाएंगे, जहाँ हमारे आठ फंदे थे वहाँ हमारे नौ फंदे हो जाएंगे। देखिए ये बटन पट्टी हो गई, यहाँ हम इधर कर लेंगे। यहाँ से आपको ये पता चल जाएगा कि कहाँ पर आपके बटन पट्टी के फंदे हैं, कहाँ आपकी जाली है। तो आप चाहें तो आप ये पिन निकाल भी सकते हैं। अगर आपको इस तरह से कंफर्टेबल नहीं हो रहा है तो चाहें तो आप ये पूरे टाइम लगा के रखें इस तरह से पिन, और अगर कंफर्टेबल नहीं है और आपको सही से समझ आ रहा है कि आपको कहाँ तक क्या बुनना है तो आप इन पिन को निकाल सकते हैं। देखिए ये मैंने यहाँ अब ये तीन और तीन छः तीन नौ नौ फंदे हो गए, क्योंकि इसमें ये एक जाली का फंदा, आठ फंदे तो हमने पहले बुने थे, एक फंदा हमारा ये जाली से बढ़ गया तो इसको भी हम बुन देंगे।
उसके बाद जो ये एक सीधा फंदा, ये बीच में हमारे दो फंदे सीधे चलेंगे, एक ये इधर आगे पल्ले की तरफ, एक आस्तीन की तरफ। तो ये एक फंदा जो हमारा ये है इसमें हम जाली बनाएंगे। उसके बाद ये पिन इधर ले लेंगे, ये वाला फंदा बुनेंगे सीधा, फिर धागा आगे लेके इस फंदे पर हम ये जाली बनाएंगे। ये हो जाएंगे हमारे नौ फंदे से ग्यारह फंदे। इसमें हमारे हर सीधी सिलाई में आगे पल्ले में एक फंदा बढ़ेगा, आस्तीन में दो फंदे बढ़ेंगे, पीछे पल्ले में दो फंदे बढ़ेंगे, इस वाले आस्तीन में दो फंदे बढ़ेंगे और इस वाले आगे पल्ले में एक फंदा बढ़ेगा। यानी कि हमारे आठ फंदे हर सीधी सिलाई में बढ़ेंगे। इसलिए आप चाहें तो यहाँ पर बड़ी सिलाइयाँ लगा लें या तो या इस तरह की जो सर्कुलर नीडल आती हैं ये इसको लगा लें आप, तो इसमें ज़्यादा कंफर्टेबल रहेगा, क्योंकि जब ज़्यादा फंदे हो जाते हैं तो छोटी सिलाई में मुश्किल होती है। चाहें तो आप बड़ी सिलाई लगा लें या आप ये सर्कुलर नीडल लगा लें इसमें। ये यहाँ तक हमने इसको बुन दिया। जाली का फंदा हमें बुनना है और इस वाले फंदे पर हमें ये जाली बनानी है। फिर ये पिन इधर लेंगे, एक फंदा बुनेंगे, धागा आगे लेके जाली बनाएंगे। ये हमारे बीस फंदे बुन के हमने जाली बनाई थी, इस बार हमें बाईस फंदे बुन के जाली बनानी है। पीछे का पल्ला चल रहा है ये। देखिए ये जाली का फंदा हमने बुन दिया। अब यहाँ जाली बनाएंगे, पिन इधर रखेंगे, फिर यहाँ धागा आगे लेंगे और इस फंदे पर जाली बनाएंगे। देखिए इस तरह से ये वाला फंदा इधर ही रखेंगे और यहाँ पर जाली बनाएंगे, एक फंदा बुनेंगे और यहाँ जाली बनाएंगे।
हो गया। अब ये पिन इधर लेंगे, धागा आगे लेके ये फंदे हम उल्टे बनाएंगे जो हमारे बटन पट्टी के फंदे हैं। इस तरह से ये अब जाली बनती जाएंगी। हर बार हमें यही रिपीट करना है। हम ये वाली सिलाई में शिफ्ट कर लेते हैं फंदे। तो ये उल्टी सिलाई हमें उसी तरह से बनानी है जैसे हमने पहली उल्टी सिलाई बनाई। इस तरह से ये हम उल्टी सिलाई कंप्लीट कर लेंगे। ये देखिए, ये इस तरह से मैंने ये उल्टी सिलाई कंप्लीट कर ली। अब हमारी ये दो जाली यहाँ बन गई। यहाँ से हम फिर से वही रिपीट करेंगे। ये इस तरह की सिलाई में मैंने इसको लगा लिया है। इस सिलाई में ये भी कम, देखिए आपको ये भी बेनिफिट रहेगा कि अगर आप देखना चाहें कि आप इसकी कैसी शेप बना रहे हैं तो इन सिलाइयों में आप इस तरह से करके या आप इसकी शेप भी देख सकते हैं इस तरीके से कि यहाँ से कैसी शेप आ रही है, कि इस तरह की इसकी शेप आएगी। यहाँ से ये हमारा गला हो जाएगा। अब हम इसको आगे बुनेंगे और उसी तरह से हमें इसकी जालियां रिपीट करते जाना है। सात फंदे पहले हम बटन पट्टी के बुन लेंगे। अब यहाँ से अगर आप चाहें तो ये पिन्स आप इसमें से निकाल सकते हैं। उसके बाद हम ये आगे के फंदे जितने होंगे जाली के फंदे तक वो फंदे बुन लेंगे। हर सीधी सिलाई पे इसमें एक फंदा बढ़ता जाएगा। ये अगला पल्ला है हमारा। ये देखिए, ये जाली का फंदा हमें बुन के तब अगली जाली बनानी होती है। बस ये ध्यान में आपको रखना है। और जो अगला वाला बनाएंगे हम, ये वाला जाली का फंदा बुन, ये सीधा फंदा बुन के और जो जाली का फंदा है इसके ऊपर जाली बनाएंगे। इसी तरह से हमें ये उन्नीस या बीस जाली हम इसमें कंप्लीट करेंगे। ये अभी हमारी ये तीसरी जाली चल रही है और इसी तरीके से हमें जाली बनानी है हर सीधी सिलाई पर, और उल्टी सिलाई पूरी उल्टी बनानी है।
यहाँ ये जाली का फंदा बुन दिया, इस फंदे पर हमने ये जाली बना दी, एक फंदा बुना, धागा आगे लिया। कि इस तरह से हमें ये उन्नीस या बीस जाली होने तक हम यही जाली बनाते जाएंगे। सिर्फ इन दो फंदों में हमें ये जाली बनानी है। इन दो फंदों के एक इधर एक इधर जाली आनी चाहिए और बाकी जो बढ़े हुए फंदे हैं वो इधर उधर बढ़ते चले जाएंगे। ये देखिए, ये इस तरह से हमने इसमें सर्कुलर नीडल में ये बुन लिया है। इसकी मैंने बनाई है यहाँ पर उन्नीस जाली। ये दो दो फंदे हमारे ये बीच में चलते जा रहे हैं। इस तरीके की शेप आएगी। ये हमारा आगे का पल्ला हो गया, ये हमारी आस्तीन, ये पीछे का पल्ला, ये फिर आस्तीन, ये और ये आगे का पल्ला। इस तरह से ये फंदे हो गए हमारे। अब हमें इनको डिवाइड करना है। हमें यहाँ से आस्तीनें अलग करनी है और ये अलग करना है। जैसे कि ये मैंने यहाँ उन्नीस जाली बनाई है। अगर आप ये न्यू बॉर्न बेबी के लिए बना रहे हैं तो आप इसमें दो तीन जाली और कम कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ से भी आपको फंदे कम करने होंगे। ये मैंने सेवेंटी सिक्स डाले हैं, आप यहाँ पर दस फंदे कम कर देंगे और दस फंदों को आप डिवाइड करेंगे। जैसे कि हमने यहाँ आठ लिए तो आप सात लेंगे, जहाँ हमने नौ लिए तो यहाँ आप सात ले सकते हैं, यहाँ बीस लिए तो यहाँ पर अट्ठारह ले सकते हैं। इस तरह से ये फंदे कम करेंगे। एक एक फंदा हम बटन पट्टी में भी कम कर देंगे। न्यू बॉर्न बेबी के लिए अगर बना रहे हैं तो उस तरीके से आप इसमें फंदे कम कर देंगे। ये मैं एक साल के लिए बना रही हूँ। देखिए ये अब हमारे हो गए यहाँ से एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह, पैंतीस फंदे हो गए। ये थर्टी फाइव फंदे हमारे आगे के पल्ले के हो गए। अब हम ये आस्तीन के गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस चौबीस। ये हो गए हमारे फोर्टी नाइन फंदे। ये हमारे आस्तीन के हो गए। पीछे के पल्ले के हम गिनेंगे, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह अठारह उन्नीस बीस इक्कीस बाईस तेईस, चौबीस, पच्चीस, छब्बीस, सत्ताईस, अट्ठाईस, उनतीस, तीस फंदे। ये हमारे साठ फंदे पीछे के पल्ले के हो गए। इसी तरीके से हम इनको अब अलग अलग बुनेंगे। ये वाले आस्तीन अलग बुनेंगे, ये वाले आस्तीन हम अलग बुनेंगे। उसके बाद पल्ले हम चाहें तो तीनों साथ में भी बुन सकते हैं और अलग अलग भी बुन सकते हैं, लेकिन मैं जब छोटा स्वेटर बुनती हूँ तो मैं तीनों पल्ले साथ में बुनती हूँ। तो जैसे आपको कंफर्टेबल हो आप वैसे बुनें, लेकिन उससे पहले हमें ये आस्तीनों के फंदे बुनेंगे हम पहले। ये बटन पट्टी के फंदे बुन लिए। अब इसमें पिन का कोई काम नहीं है, हम ये मार्कर पिन हटा देंगे। बटन पट्टी के फंदे, ये देखिए यहाँ पर मैंने बटन होल एक बॉर्डर के साथ किया था, जब बॉर्डर की आखिरी सिलाई कर रहे थे उसके बाद हमने ये दूसरा बटन होल बनाया है। ये आप दूरी अपने हिसाब से रख सकते हैं कि आपको कितनी दूरी रखनी है, और मैंने रखी है एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, ग्यारह लाइन के बाद, यानी कि मैंने बाईस सिलाई के बाद ये दूरी रखी है। तो आप ये दूरी कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। अभी हमें ये आगे पल्ले के फंदे इस सिलाई में ले लेंगे और दूसरा धागा लगा के हम यहाँ आस्तीन बुनेंगे। देखिए ये जाली का फंदा हो गया और एक फंदा, ये जो दो फंदे जा रहे हैं इनमें से एक फंदा हम आगे की पल्ले में लेंगे और एक फंदा हम आस्तीन में लेंगे। ये हो गए हमारे आगे के पल्ले के फंदे। अब हम जो आस्तीन बुनेंगे उसके लिए हम दूसरी सिलाई लगाएंगे। यहाँ से दूसरी सिलाई लगाएंगे और दूसरा धागा लगाएंगे। यहाँ से हम दूसरा धागा लगा देंगे। थोड़ा सा लंबा छोड़ेंगे ये ताकि हम सिलते टाइम इसको बांध सकें। एक मेन पार्ट होता है इसका, जब हम ये डिवाइड करते हैं फंदे, यहाँ से जाली शुरू करते हैं, और एक मेन पार्ट होता है इसका ये, जहाँ से हम ये जाली ख़त्म करके और इन फंदों को अलग अलग करते हैं। बाकी तो ये बिल्कुल सादा स्वेटर होता है, इसमें कोई ज़्यादा झंझट नहीं है। बस ये दो चीज़ों पे आपको ध्यान रखना है कि फंदों का डिवाइड कैसे करना है।
ये आस्तीन आस्तीन के फंदे हम इसमें बुन लेंगे। देखिए ये मार्कर हटा देंगे। दो फंदे सीधे हैं, एक फंदा पीछे जाएगा, एक फंदा आगे ये आस्तीन में आ जाएगा। अब इन फंदों को हम छोड़ देंगे और हमें सिर्फ ये आस्तीन वाले फंदे बुनने हैं। कम से कम यहाँ हम छः या आठ सिलाई बुनेंगे और उसके बाद हम ये यहाँ फंदे घटाना शुरू करेंगे। ये उल्टी सिलाई है कि ये हमने उल्टी सिलाई कंप्लीट कर ली। अब हमारी ये हो गई दो सिलाई। अभी हम यहाँ चार या छः सिलाई और इसी तरह से बुनेंगे, उसके बाद हम यहाँ फंदे घटाएंगे। देखिए यहाँ बिना कोई भी फंदा घटाए हुए मैंने ये छः सिलाई कंप्लीट कर ली हैं। अब हम यहाँ फंदा घटाएंगे। यहाँ करेंगे हम दो फंदे का एक फंदा, फिर सिलाई कंप्लीट करेंगे और लास्ट में भी हम दो फंदे का एक फंदा करेंगे। देखिए इस तरह से पहला फंदा हमने यहाँ घटाया। अब हम सिलाई के लास्ट पर हैं और एक फंदा हमने यहाँ घटा दिया। दो फंदे हमारे ये कम हो गए। अब हमें छः सिलाई के हर छः सिलाई के बाद हमें ये फंदा घटाना है, एक इधर से एक इधर से। एक सिलाई हमारी ये हो गई, इसको हम गिनेंगे। उसके बाद पांच सिलाई और बुनेंगे और फिर एक इधर से एक इधर से फंदा घटाएंगे। और अगर आपको डिज़ाइन डालना है स्वेटर में तो आप यहाँ से डिज़ाइन डालना शुरू करेंगे और डिज़ाइन बन, बनाते हुए ही आप ये फंदे घटाते जाएंगे। हर छः सिलाई के बाद आपको इधर से इधर से दोनों साइड से फंदे घटाने हैं और पैंतीस फंदे रहने तक आप इसमें फंदे घटाएंगे या लंबाई पूरी होने तक आप इसमें फंदे घटाते रहेंगे। इसी तरह से आपको ये दूसरी आस्तीन भी बुननी है। देखिए इस तरह यहाँ से हमने ये आगे का पल्ला बुना, इसके फंदे बुन लिए। उसके बाद हमने ये आस्तीन के फंदे अलग कर लिए। इसी तरीके से आप यहाँ से ये जोड़ते हुए, इस तरीके से ये जोड़ते हुए आप यहाँ पर ये पीछे के पल्ले के फंदे इसमें बुन लेंगे। देखिए अब हम ये आस्तीन इसी तरह से दोनों साइड से फंदे घटाते हुए कंप्लीट करेंगे। चाहे तो आप डिज़ाइन वाली बनाएं, चाहे तो आप इसको प्लेन बनाएं, जैसे भी बनाना चाहते हैं। या आप इसको आस्तीन को पूरी करने के बाद से बॉर्डर के पास थोड़ी सी बेल या कोई पट्टी डाल दें या जाली वाला डिज़ाइन बना दें, जिस तरह से भी आप करना चाहें। और उसी तरीके से सेम हम ये यहाँ से जो हमारा ये वाला मार्कर है और ये वाला, ये जो आस्तीन के फंदे हैं, आगे का पल्ला छोड़ देंगे हम और पीछे का, और ये वाले आस्तीन भी बिल्कुल इसी तरीके से बनाएंगे जिस तरह से हमने ये बनाई है। ये मैंने बहुत ही डिटेल में आपको ये बताया है किस तरह से कैलकुलेशन करना है और क्या, क्या करना है इसमें। अगर आप ये और बड़े बच्चे का बनाना चाहते हैं तो आप उसी तरीके से इसमें फंदे बढ़ाएंगे, यहाँ पर फंदे बढ़ा के रखेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ छिहत्तर फंदे डाले हैं। आप अगर दो साल के लिए बना रहे हैं तो आप अस्सी फंदे इसमें कर सकते हैं, तीन चार साल के लिए बना रहे हैं तो आप पिचासी फंदे कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने हिसाब से इसमें फंदे बढ़ाएंगे। जाली बिल्कुल इसी तरीके से डलेगी, बस जाली आपको हर बार एक्स्ट्रा करनी है। और ये ये वाले फंदे जो जब आप कैलकुलेशन करेंगे तो ये फंदे ये फंदे ये सब एक्स्ट्रा आपको रखने होंगे। बस यहाँ से ये वाले फंदे डबल करने हैं, डबल से दो चार फंदे एक्स्ट्रा हो जाएं, कम ना हो बिल्कुल भी। इस तरह से आपको इसको डिवाइड करना है। तो ये मेरी इसकी पहली वीडियो है। अब बाकी का मैं इसमें मेथड आपको अगली वीडियो में बताऊंगी। अगर आप ये पूरा देखना चाहते हैं तो आप इसकी अगली वीडियो ज़रूर देखिए। उम्मीद है आपको ये अच्छे से समझ आ गई होगी। अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरा चैनल सब्सक्राइब करें। Thank you.